आज हम कक्षाचार पाठ दो बढ़ते कदम पाठ का अभ्यास करेंगे इसके लिए मैंने आगे एक वीडियो आपको दिखाया जो वर्ण माला का था बराबर और इससे पहले हम पहले तास में पाठ एक का अभ्यास कर चुके हैं उसमें थोड़े शब्द थे और शुवर व्यांजन के बारे में था व्यांजन में कौनशा व्यांजन गुजराती व्यांजन के शमान है या उससे थोड़ा अलग है ये सब सिखा था और आज हम हिंदी वर्ण माला सिखते हैं हिंदी वर्ण माला में देखिए पहले है स्वर बराबर ये स्वर है और नीचे देखिए क ख ग ग अंग चा चा जा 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 ता था डा डा अन ता था दा दा न पा फा बा बा मा यार ला व सा हा क्षत्र गनाश्र बराबर अब आप उपर देखिए अभ्यास चो पाक एक का अभ्यास चो इसमें देखिए क्या है गुजराती और हिंदी वर्णों का अंतर समझे ये हम सीख चुके है बराबर अंतर समझे यानि की गुजराती काकर हिंदी के क से थोड़ा अलग है दोनों में अंतर है मैंने आपको पहले बता था न कि हिंदी के अमुक शब्द अमुक व्यंजन अमुक वर्ण गुजराती वर्ण के बराबर है और अमुक वर्ण थोड़ा अलग-अलग है तो यह अप्यास्थ में जो व्यंजन दिए गए है जो वर्ण दिए गए है वो ऐसे वर्ण है जो गुजराती वर्ण से थोड़ा अलग है बराबर अब हम पाट दो का अभ्यास एक देखना है उसका ये जवाब है बराबर हम देखते हैं अभ्यास एक हिंदी वर्ण माला में देखकर गुजराती वर्णों से बिन्न वाले हिंदी वर्ण तुंड कर लिखिये जैसे की उदाहरन के रूप में दिया गया है ज गुजराती और हिंदी में लिखा है ज तो नीचे जो जग्या दी गई है स्थान दिया गया है उसमें हमें उपर से देखकर देखो, अभ्यास छो में दिया गया है, ये लाइन पुरे-पुरी लिख देनी है, दोनों लाइन, को, ख, च, ज, ई, ज, फ, ए, अन, ब, भ, ल, उ, अ, द, अई, बराबर ये आपको नीचे अभ्यास एक में लिखना है, दोनों लिखना है, गुजराती में और हिंदी में, दो अभ्यास दो, यह, वह, आप चित्र देखेंगे, तो आपको पता चल जाएगा, यह, यानि की जो चीज हमारे नस्दिक है, उसके लिए हम यह सब्द काउपयो करते है, जो पतन को उसकी उंगली है, वो टच की गई है, बराबर, और उसके सामने देखो, पतन दूर है, और उंगली दूर से बताई गई है, तो हमें यह चित्र देखकर ही पता लगता है, कि यह पतन दूर है, तो दूर है, इसके लिए वह शब्द का प्रयोग किया गया है, तो फिर से बताती हूँ, कि जो नस्दिक की वस्तू होती है, उसके लिए हम यह का प्रयोग करते हैं, और जो दूर है, उसके लिए हम वह शब्द का प्रयोग करते हैं, अब हम अनुवाद भी साथ में करेंगे, हम पहले यह सब्द देख चुके है, पतं का अर्थ, पुस्तक का अर्थ, गोडा का अर्थ, बराबर, तो यह पतं है, यह यानिकी नस्दिक वाली वस्तू, आ, आ पतं छे, तमारे साथे साथे नीचे पैंसिल थी, लखू होई, तो लगता जजो, शामें जुओ, वह पतं है, तो पेलो अथवा तो ते, ते पतं छे, अथवा तो पेलो पतं छे, नीचे जुओ, वीजू, यह पुस्तक है, आ पुस्तक छे, अथवा तो आ चोपडी छे, वह पुस्तक है, तो पेलो अथवा तो ते पुस्तक छे, आत्वा तो ते चौपड़ी छे. यह गोडा है आ गोडो छे वह गोडा है पेलो गोडो छे आत्वा तो ते गोडो छे. बराबर तमने लोकोंने पाकी खवर पड़ी गे यसे के नजिक नी वस्तू माटे आपड़े यह उप्योग करिसुं अने दूर नी वस्तू माटे आपड़े वहनों उप्योग करिसुnd आपड़े जो ये अभ्यास 3 तो ये अभ्यास 3 में क्या है? यह है ये है बराबर अवे आमा तमें बराबर चित्र जो सो तो तमने खबर पड़ी जसे के चित्र मां डाबी बाजुजी आपेला चे ए चित्र मां एक एक चित्र चे जारे जमनी बाजुजी चित्र आपेला चे तेमां बब्बे चित्र आपेला चे अथ्वा तो बे करता वधारे चित्र आपेला छे तो आना उपर थी आपने सुख्याल आवे छे कि एक चित्र माटे अथ्वा तो एक वस्तो माटे यहनो उप्योग थाई अने एक करता वधारे वस्तो माटे यहनो उप्योग थाई क्यारे जारे नचीक होई त्यारे बराबर चलो अभ्यास्तीन यह है यह है बराबर अब लाश्ट में देखे है और है तो जो डाबी बाजू में वाक्य है उसमें है के उपर बिंदी नहीं है और उसके सामने वाली लाइन में देखे एक से ज्यादा चित्र है उस वाक्य में है के उपर बिंदी है बराबर तो हम इस पर से कर सकते है कि एक वचन वाले वाक्य में है के उपर बिंदी नहीं आती और एक से ज्यादा चित्रवाले या ज्यादा वस्तुवाले वाक्य में यानि कि बहुवचन वाले वाक्य में है के उपर बिंदी आती है अभ्यास्तीन यह है ये हैं अब हम बाक्य देखते हैं यह लड़का है लड़का एकले छोकरो तो आ छोकरो छे अब सामने देखो ये लड़के हैं तो ये इतले के आ यह नो अर्थ पण आ थाई और ये नो अर्थ पण आ थाई पण ज्यारे एक वस्तु होई अत्वा तो एक वचन होई त्यारे आपड़े यह वापरी सु अने एक करता वदारे वस्तु होई त्यारे आपड़े ये वापरी सु बराबर तो यह लड़का है आ चोकरों छे ये लड़के हैं आ चोकराओं छे अत्वा तो आ बदा चोकराओं छे पण आपड़े आ बदा नथी लगता फक्त आ लखिये छे दूसरा बाकिया यह हाथी है आ हाथी छे ये हाथी है आ हाथी ओ छे सु लखवानू हाथी ओ यह एक भी जो फरक तमने खबर पड़ी उपर जो लड़का एक वचन हतू तेनू बहुवचन लड़के थयू ज्यारे यह हिंदी मा अमूख शब्द एवा छे के जेनू एक वचन अने बहुवचन एककत सर्फू थाई छे तो देखे हाथी छे एक वचन तो बहुवचन मा पण तेने हाथी ज बोलाई छे पण आगण अने पाचण ना शब्दो जोईने अत्वातो चित्र जोईने आपने खबर पड़ी जाई छे क्या बहुवचन छे आगण ये लगायो छे अने हैनी उपर बिंदी छे इटले आपने खबर पड़ी जाई क्या बहुवचन नू भाक्य छे तो ज्यारे भाशान तर अनुवाद करिये तो आपने लखवानू आ हाथी ओ छे तीसरा बाक्या यह लड़की है आ छोकरी छे ये लड़किया है आ छोकरी ओ छे चोथा यह माला है तो देखो सामने माला नुसु थाई गयू माला ए ये माला ए है उपर लड़की में दुसरा भी एक ध्यान से सुनो लड़की का बहुवचन लड़की आ हुआ बराबर लड़की एक वचन है तो लड़की कने दिरगई की छे जारे एनू बहुवचन थोयू तो एक रश्वई थाई गयो लड़कीया कने रश्वव की थाई गयो ए पाण ध्याहान रागजो बराबर यह पुस्तक है आ पुस्तक छे अथवा तो आ चोपड़ी छे बराबर तो आ पुस्तक को छे अथवा तो आ चोपड़ी ओ छे अब्यास चार जिस तरह हमने यह और यह के वाक्य देखे उशी तरह वह हैं वे हैं बराबर जब नस्दिक का था तो यह और यह का उप्योग किया अब दूर वाली वस्तु या दूर वाले चित्र के लिए हम वह और वे शब्द का प्रयोग करेंगे वह हैं वे हैं वह चुहा हैं चुहा चित्र जोईने खबर पड़ी जसे चुहा एटले उंदर तो पेलो उंदर छे एनू बहु वच्चन जुओ वे चुहे हैं तो पेला आपड़ा एक वच्चन मा पेलो लख्यू हवे आपड़े बहु वच्चन मा सु लख्यी सु पेला उंदरो छे वह माली है माली का बहु वच्चन माली ही होता है तो आ माली छे पेलो माली छे मान आपड़े लख्यू होई तो पेला माली छे आ पेलो अने सामे एनू बहु वच्चन पेला वह तितली है तो पेली पेला पतंगिया चे वे तितली है तो पेली पेला पतंगियाओ चे आ पतंगियू थाई, एक होई तो पतंगियू, आ पतंगियू छे, पेला पतंगियू छे, पतंगिया लखो तो बी चाले, पतंगिया ओ, एवु लखो तो पन चाले, बराबर, पेलू पतंगियू छे, पेला पतंगिया छे, अत्वा तो पेला पतंगिया ओ, छे, वह कुर्शी हैं, वे कुर्शियां हैं, वह, इटले के, पेली, पेली खुर्शी छे, खुर्शी ओ, बराबर, वह, बक्री है, वे, बक्री यां हैं, बक्री एक वच्चन छे, तोर दिर्गई छे, अने, बहु वच्चन बक्री यां, तोर रश्वई थेई गयो, आपन तमारे याद राखवानू छे, कुर्शी, शी दिर्गई अतो, सामेजो बहु वच्चन मा, शी रश्वई थेई गयो, एवे, जृत्यानी, उपर, जो तितली, ल, दिर्गई छे, अने, बहु वच्चन मा, ल, रश्वई छे, बराबर, तो एक वच्चन मा, दिर्गई होई, तो बहु वच्चन मा, रश्वई, थाई जाई छे, अमुग शब्दो, तो एवा, शब्दो, उपर, पण, आपड़े, ध्यान, राखवानू, छे, हवे, अब्यास, चार, सुधीनू, तमने, होंवर, कापी, दो, के, तमारे, सौथी, पैल्ला, तो, नस्दीक, ना, वाक्य, अने, दूर, ना, वाक्य, एवा, पाच, पाच, वाक्यो, बनावाना, छे, बराबर, पछी, बीजू, लेशन, छे, के, एक वच्चन, अने, बहु वच्चन, ना, दस सब्दो, बनावाना, छे, दाखला तरीके, लडका, लडके, हाथी, हाथी, लडकी, लडकिया, माला, मालाई, बराबर, एक वच्चन, अने, बहु वच्चन, हवे जो इसु आपड़े अव्यास पाँच यह इस वह उश यह नस्दिक के लिए हम यह के साथ इस का उप्योग करेंगे इस सब्द का उप्योग करेंगे और दूरवाले वह के साथ हम उस सब्द का प्रयोग करेंगे बराबर वैसे ही बहु वचन के लिए यह तो यह के साथ हम इन सब्द का उप्योग करेंगे और वे के साथ उन सब्द का उप्योग करेंगे बराबर याद रखना बराबर चलो हवे आपड़े वाक्य जोईसू ये तितलिया है गुजराती करो आवड से अवड तमने ये तले क्या उप्योग था ये नो एक करता वधारे होई त्यारे तो अने नजीक होई त्यारे तो आ तितलिया एटले पतंगी आओ है एटले छे तो आ पतंगी आओ छे इनके पंख रंग बे रंगी है आमनी पांखो पंख एटले पांखो रंग बे रंगी छे अब दूर का वाक्या आया वह कवा है पेलो कागडो छे देखो पेड पर कवा है और लड़का थोड़ा दूर खड़ा है दूर वाली वस्तू के लिए वह शब्दो का प्रयोग किया और कवा भी एक है इसलिए वह का प्रयोग किया बराबर उसका रंग काला है तैनों रंग काडो छे अब नीचे देखो वे दो पेड है उपर वह था और नीचे वे हो गया उपर एक पेड था और एक कवा था नीचे दो पेड है बराबर तो दो के लिए बहुवचन हो गया वे इतले के पेला वे दो पेड है पेला बे जाड छे उन पर के लिएके एनी उपर बगुले बैठे है बगला बैठा छे अब्यास छो मैं हम तुम आम मैं यानी की आपड़े होते हम इतले के हुँँ अन्य मारी साथे जिये पनलोको होई ते यानी की हम तुम तुम एतले तू अथवा तो तमे अन्य आप एतले तमे बदा मैं तुसार हुँ तो हुँ तुसार चू मैं विद्यार्थी हुँ विद्यार्थी चू मैं स्कूल जाता हुँ हुँ शाडाये जाव चू मैं दिपाली हुँ हुँ दिपाली चू मैं विद्यार्थी नी विद्यार्थी चोकरा माटे विद्यार्थी वप्राय चे अन्य चोकरी माटे विद्यार्थी नी बराबर मैं विद्यार्थिनी हूँ, मैं स्कूल जाती हूँ, हूँ शाड़ाए जाव चूँ अब एक से ज्याद आया, हम, हम लड़के हैं देखो, है के उपर अनुश्वार है, बिंदी है, बववचन के वाक्य के लिए, है उपर बिंदी हम लड़के हैं, अमें छुक्राओ चिये हम पढ़ते हैं, अमें वाचिये चिये हम लड़किया है, अमें छुकरियों चिये हम पढ़ती है, अमें वाचिये चिये तुम हमें सामेवाली व्यक्ति, पहला मैं और हम आयू, अब तुम और आप आएगा सामनेवाली व्यक्ति के लिए तुम विद्यार्थी हो, तुम विद्यार्थी चे तुम चौथी कक्षा में पढ़ते हो तुम, एटले के तमे, अथवा तो तु आपड़े जो एन मान आपपू होई तो तमे लखवानू, अने आपड़ी सरक्य उम्मन नों होई तो तु लखवानू, तु 4 धोरणमा बणे छे 4 एटले के 4 तु, कक्षा, एटले धोरण तुम, 4 कक्षा में पढ़ते हो तु 4 धोरणमा बणे छे तुम विद्यार्थिनी हो, तुम विद्यार्थिनी छे, तुम चौथी कक्षा में पड़ती हो, तुम चौथा दोरण मां भणे छे आप किशान है, जो किशान एकच छे, पण तो भी त्या सेनो प्रयक्था छे आप, तो मोटी व्यक्ति होई, तुम कहवाई नई, तो सेनो उप्योग करीशू आप, बराबर तो आप किशान है, तमें खेडूत चो, आप खेती करते हैं, तमें खेती करो चो अब देखिए नीचे, आप डॉक्टर है, तमें डॉक्टर चो, आप अस्पताल जाते हैं, तमें होस्पिटल जाओ चो अब आना उपर थी आपने प्रश्णों भी बनाई शकाएं, बराबर किशान क्या करता है, तो उसका जवाब में लिखेंगे, उसके जवाब में किशान खेती करता है, वित्यार्थी क्या करते हैं, वित्यार्थी पढ़ते हैं, डॉक्टर क्या करते हैं, डॉक्टर अश्प तो आपन पढ़ से, अब अभ्यासात, अभ्यासात में क्या है? मैं, उपर देखो मैं के उपर दो मात्र थे, मैं के उपर दो मात्र उसका अर्थ है मैं, खुद, श्वयं, बराबर, अब नीचे मैं के उपर एक मात्र है, तो में का अर्थ होगा नी अंदर, अत्वा तो मा, चोपडी मा, बर्णी मा, पुस्तक मा, कमपाश मा, मेंनो एक मात्र में होई, तेनो अर्थ सुथाई, मा के अंदर, एटले, के एटले नी, नी अंदर, के उपर, नी उपर, के नी चे, नी नी चे, के पास, नी पासे बराबर, आटला सब्दों नो उपियोग, आपड़े सिखवानों चे, समझवानों चे, बराबर, अब तो आपको हाँ, आई होगा, की, ज्यादा चित्र, ज्यादा वस्तु के लिए, हम ये और वे का प्रयोग करते हैं, देखे, ये मचलिया हैं, यह एक वचन का वाक्य है, या बहु वचन का वाक्य है, बोलो तो ठीक है, बहु वचन का, अगर एक वचन का होता तो मचली ऐसा होता, और यह सब्द प्रयोग किया होता, लेकिन यहाँ पर ये मचलिया हैं, तो आ माचली ओ छे एनी आगल अथवा पाचड तमें पैंसिल थी गुजराती माँ पन लगता जजो इतले त्यारे तमने आ अनुवात करवानू कव त्यारे तमने तकली पड़े नई बराबर होमबर्क मां हुँ तमने आ बद्दाज अभ्यास नुँ अनुवात करवा आपमानी चू बले तमने गम्मे तेटलो शमय लागे एनी चिंता नहीं करवानी बराबर गम्मे तेटलो शमय लागे पना जितला अभ्यास चे आ ना ना वात्पियों चे एनू अनुवाद तमारे करवानू छे। इदले आजी वकत नू होमवर्क वदार हसे। मैं तमने पैल लाज की दू तू ने। चोथा दोरण मां मारे चलावानू ओचू पड़ तमारे लखवानू वदार आवसे। चलाओ, ये मचलिया है आ माचलियों छे। मचलिया पानी में हैं, देखों में, में इतले मां। माचलियों पानी मां छे। माचलिया जार के अंदर हैं, जार एतले बरणी। चित्र जोईने खबर पड़ी जाए के जार एतले बरणी। माचलियों बरणी नी अंदर छे के अंदर। एतले नी अंदर बरणी नी अंदर। माचलियों बरणी नी अंदर छे। आगे देखे। यह किताब है। आ अरे वह किताब है। वह एतले दूर। पेली चोपडी छे। किताब मेज पर है। चोपडी मेज उपर छे। किताब मेज के उपर है। किताब टेबल नी उपर छे। मेज एतले चित्र मा जुयतो, मेज एतले टेबल, देंगोओ बिजु वाक्पय जुयतो, मेज पर है। तो उपर लेगै टेबल पर छे। बराबा जर नीचेन वाक्कें मा के उपर। एतले आपड़े नी लखवू पड़े। तो चौपडी टेबल नी उपर छे, बराबर लखी लो, चौपडी टेबल नी उपर छे, अब देखो चित्र में, और शामने उसके बाके देखो यह, यह गाई है, आ गाई छे, गाई पेड के नीचे है, के अटले नी शब्दा आपड़े लखो पड़े, तो गाई जाड़नी नीचे छे, बराबर, गाई गांश खा रही है प्रश्ण पूछे के भी गाई सु करे चे तो गाई गांश खा रही है गाई गांश खाई रही चे अत्वा तो खाई चे गाई गांश खाई चे यह वह पाठ शाला है पेली पाट शाड़ा याने की निशाड अथ्वा तो एकलू शाड़ा जे भी लखोते पेली निशाड छे पाट साला के पास पेड है निशाड निपासे जाड छे पेड के निचे बच्चे खेल रहे है जाड़नी निचे बच्चे बाड को खेल एकले रमी रया छे बराबर जाड़नी निचे बाड को रमी रया छे अत्वा तो रमे छे रमी रया छे एवो लखो तो भी चाले अने रमे छे एवो लखो तो पां चाले तो पेड के निचे बच्चे खेल रहे है जाड़नी निचे बाड को रमे छे लखेली दो चलो अब हम देखते हैं अभ्यास आठ मेरा याने की मारू तुम्हारा याने की तमारू अत्वा तो तारू और उसका उसका याने की एनू अत्वा तो पेलानू तैनू कहीं पन बराबर तो यह किताब है आ चोपड़ी छे यह मेरी किताब है आ मारी चोपड़ी छे अब नीचे वह जो फिला चोकराना खिचामा पैन छे अना आंगली देखो कितली दूर छे आंगली एटले वह थयू बराबर एटले बताई रहो छे वह कलम है तो पेली कलम एतले के पैन पेली पैन छे वह अनिल की कलम है कलम उसकी जेब में है उसकी यानिकी एनी कलम यानिकी पैन पैन एनी एतला तो एना खिचामा छे जेब यानि खिचू पैन एना खिचामा छे अब नीचे देखो यह थेला है थेला इटले सू चित्रमा जूँओ तो दफ्तर थेला इटले दफ्तर आ दफ्तर छे यह नविन का थेला है आ नविन नो दफ्तर छे यह उसका थेला है आ तेनो दफ्तर छे नीचे देखो वह कॉपी है कॉपी यानिकी नौटबुक बराबर किताब एटले चौपडी थाए और कॉपी एटले नौटबुक थाए नौट वह कॉपी है पेली नौट छे वह आसा की कॉपी है पेली आसानी नौट छे वह कमपास है सौरी यह कमपास है आ कमपास छे यह तुम्हारा कमपास है आ तमारो अथवा तो तारो कमपास छे बराबर अवै छेलो अब्यास अब्यास नौँ उसमें हम क्या सिखेंगे प्रश्न बनाना सिखेंगे छोटे छोटे प्रश्न बनाएंगे और उसका जवाब बनाएंगे तो यह चित्र हम देखेंगे और उससे हम थोड़े प्रश्न बनाएंगे सबसे पहले हम प्रश्न बनाएंगे यह क्या है बराबर तो पहले गाय के उपर उंगली रखेंगे और पुछेंगे यह क्या है तो आप जवाब देंगे यह गाय है अगर मैं घर के उपर उंगली रखो और पुछू कि यह क्या है तो आप लिखेंगे अथवा तो आप बोलेंगे यह गर है अगर मैं पेड दिखाऊं कि वह क्या है तो पेड दिखाकर ऐसा पुछू कि वह क्या है तो आप क्या बोलेंगे वह पेड हैं बराबर तो मैं जिस पर उंगली रखो उस पर देखकर आपको जवाब देना है अब मैं बादल पर उंगली रखती हूं यह क्या है अरे वह क्या है तो आप बोलेंगे वह बादल है मैं मोर पर उंगली रखके पुछूंगी यह क्या है तो आप लिखेंगे यह मोर है मोर कितने हैं दो है तो मैं पुछूंगी मैं पुछू कि यह क्या है तो आप क्या बोलेंगे यह मोर है बराबर अच्छा अब देखिए नीचे चित्र के नीचे देखिए एक से आठ प्रश्ण दिये गए है उसके जवाब आपको देने है सबसे पहला प्रश्ण है बंदर कहा है चलो कौन बोलेगा जवाब अपनी नौट में भी लिख देना हो बंदर पेड के उपर है के उपर बराबर बंदर पेड के उपर है गाई कहा है गाई पेड के पास है के पास गाई पेड के पास है मोर कब नाचता है तो मोर बरशात में नाचता है जब बारिस होती है ने तब मोर नाचने लगते है बंदर क्या कर रहे है देखो जाड के उपर बंदर क्या करते है उचल कुद करते है मस्ती करते है तो हम जवाब में लिखेंगे कि बंदर उचलकूद कर रहे है, मस्ती कर रहे है, जो भी लिखना है, लिखो पांच, पेड़ पर कितने बंदर हैं, देखो तो, दो है न, तो हम लिखेंगे पेड़ पर दो बंदर है बंदर आपस में कुछ बात करते हों ऐसा लगता है, तो यहाँ पर प्रश्न बनाया गया है, कि बंदर आपस में क्या बाते कर रहे होंगे तो हम जवाब में लिखेंगे हमें जो भी लिखना है वो हम लिख सकते है वो कुछ बोलते नहीं, हम कुछ सुनते नहीं बराबर, तो हम देखकर हम जो भी लिखना है वो लिख सकते है तो हम लिखेंगे बंदर आपस में क्या बाते कर रहे होंगे कि चलो अब हम यहां से दुसरे पेड़ पर जाए बरावन लड़की गाई से क्या बाते कर रही होगी क्या बाते कर रही होगी बोलो कोई तो बोलो जो भी लिखना है वो लिख सकते हो लड़की गाई से यहां बाते कर रही होगी कि आज में तुहें रोटी खिलाती हूँ बरावर गाई के पास कौन है देखो कौन है लड़की है बरावर तो हम लिखेंगे गाई के पास लड़की है वह क्या कर रही है तो गाई से बात कर रही है अब समझे और खंड़ा सह लेखन इसमें कुछ नहीं है बस आपको देखना है ध्यान से देखना है कि पहले लाइन में पूरा अक्षर पूरा वर्ण लिखा है बराबर और दूसरी तिसरी चौथी और पांचवी लाइन में क्या है उसका लेखन कहां से सुरू करते है तो उ लिखने के लिए हम पहले क्या करते है उसके बाद क्या करते है और उसके बाद क्या करते है तो उ पूरा होता है बराबर तो बीच की जो तीन लाइने हैं उसमें क्रमा शह हमें सिखाया गया है कि हम ये वर्ण लिखने के लिए पहले क्या करेंगे उसके बाद क्या करेंगे और कैसे ये वर्ण हम पूरा लिख पाते हैं बराबर बाल मित्रो अहीं आपडो पाठ बे पूरो थोयो अवलेशन तुम्हें तमने पहला भी आपितू अने अत्यारे पण आपूछू के सौथी पहला तुम्हें तमने एक वच्चन बोवच्चन शब्दो बनाना कि दाना दोस शब्दो बनावाना वची पिला वाक्यानू गुजराती करवानू छे वाक्यानू गुजराती तो आपड़े एक थी आठ अब्यास सुदी एक थी आठ अब्यास ना बदधाज वाक्यानू आपड़े गुजराती करवानू छे तमारेंaving नोटोई ने नोटना पाना मा जें एक कज पिडले वानुँगक पाना मा वज्जे वज एक लिटी दोरी देवानी लिटीनी आ बाजू हिंदी वाक़्े लखवानुग अने लिटीनी आ बाजू गुजराती वाक्या लखवानुग बराबर तो एक थी आठ अभ्यास नू तमारे गुजराती करवानू छे पची अभ्यास नौना आठ प्रश्णों छे जुओ तो आठे प्रश्णों ना तमारे जवाब लखवाना छे नोट मा अने बिल्कुल चिन्तानी करवानी ज्यारेपन लखाई त्यारे बराबर तास सुधी मा जो तमारा आठलू लेशन पुरू ना थाई तो एमा जिटली जग्या जो ही है इतला पेट छोड़ी ने आगणू काम चालू करू पड़से आने जो तम्हें फटा फट लेशन पूरू करी देस्वावता तास सुधी मा तो तुमारा चुकरा हो बहुं उशियर के है बराबर चलो जे भी तमारी अनोपुलता